Khushi boutique channel को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी दबाइए, ऑल पे क्लिक कीजिए लेटेस्ट डिज़ाइन के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Main Sharmila fageriya, आप देख रहे हैं Khushi boutique. आज मैं आपको कैंची की धार लगाना बताऊंगी। तो आपने बहुत सारे वीडियो देखे होंगे जो फेक होते हैं, लेकिन मैं आपको असलियत बता रही हूँ कि इससे कैंची की धार अच्छे से लगेगी। तो मैंने ये तीन कैंचियाँ ली है। ये कोई भी कैंची अच्छे से नहीं चल रही है, ये कपड़े को नहीं काट रही है। मैं आपको कपड़ा काट के दिखाती हूँ। ये सारी कैंचियों में जर आया हुआ है। यहाँ से काटते वक्त जैसे ये धागे छोड़ रही है, अच्छे से कटिंग नहीं हो रही है, तो हमारा कपड़ा ख़राब हो जाता है। इस कैंची को मैं साइड में रख देती हूँ। अब मैं आपको दूसरी कैंची दिखाती हूँ। ये देखिए, थोड़ी सी दूर में ये कपड़े को काटती है और फिर ये नहीं काटती आगे से, तो ये कैंची भी ख़राब है। अब मैं आपको ये तीसरी कैंची दिखाती हूँ। ये देखिए, ये मेरे पास बड़ी कैंची है, चांद मास्टर कंपनी की है ये। इससे भी मैं आपको दिखाती हूँ कि ये थोड़ी दूर में ही कपड़े को काटती है। देखिए, ये कपड़े को ख़राब कर देती है और हमसे ये अच्छे से नहीं कट पाता है कपड़ा जब ये कैंचियाँ ख़राब हो जाती है तो। तो मैं आपको इन कैंचियों पे धार लगाना बताऊंगी। तो मेरे पास ये पत्थरी है, इसे ग्रैंडवेल भी बोलते हैं। ये मैं आपको बताऊंगी बाद में कि ये कहाँ पे मिल सकती है आपको, लेकिन सबसे पहले मैं इससे आपको धार लगाकर कैंची चला के दिखाती हूँ। तो देखिए, मेरे पास ये कैंची है, इसमें बहुत सारा जर आया हुआ है, इसमें हम धार लगाएंगे। तो जहाँ पे हम कैंची लगवाने जाते हैं वो भी इसी पथरी से धार लगाते हैं कैंचियों के। देखिए इस तरीके से, लेकिन वो मशीन में फिट होती है, हम हाथ से लगाएंगे ये धार। इस तरीके से हम कैंची को पकड़ेंगे और यहाँ से घिसाएंगे।
इस तरीके से।
लगभग हम यहाँ से तीन चार मिनट तक घिसाएंगे। जिस तरीके से यहाँ से कैंची की ढाल है उसी तरीके से हम यहाँ से घिसाएंगे। थोड़ी देर तक हम यहाँ से घिसाएंगे और इसके बाद हम दूसरी साइड से थोड़ा सा घिसाएंगे। यहाँ नोक से भी घिसाना है थोड़ा सा। ये पत्थर कभी ख़त्म नहीं होने वाला, आपको सिर्फ एक बार ही खरीदना है।
थोड़ा सा हमें इस साइड से सीधा ही घिसाना है, इसको यहाँ से तिरछा नहीं घिसाना है। अब हम इस साइड से घिसाएंगे कैंची को, थोड़ा सा इस साइड से हम सीधा घिसाएंगे। और अब हम इस तिरछे वाली साइड को घसाएंगे। इसमें आप लगभग पाँच या दस मिनट तक मेहनत करेंगे तो आपकी कैंची बहुत ही अच्छी लग जाएगी और आपके पैसे भी बच जाएंगे और आपको किसी को कहना भी नहीं पड़ेगा कि मेरी कैंची ख़राब हो गई है, इसको लगवा के लेके आना है। तो देखिए मैं आपको दिखाऊंगी चला के। इसको हम थोड़ा सा और घिस लेते हैं। अब देखिए मैं आपको कपड़ा काट के दिखाती हूँ। ये देखिए कितना अच्छा कपड़ा कट रहा है इससे, कोई भी धागा नहीं छोड़ रही है ये कैंची बीच में, पूरी तरह से कपड़े को काट देती है। तो इस तरीके से हम कैंची लगा सकते हैं। अब मैं आपको दूसरी वाली ये कपड़ा काट के दिखाती हूँ। ये देखिए सूती कपड़ा जिसे बोलते हैं हम, वो भी कट जाता है और सिल्क वाला भी कट जाता है। तो अब हम दूसरी कैंची की धार लगाएंगे। ये देखिए कि कपड़ा नहीं काट रही है, थोड़ा सा कपड़ा काट के आगे से ख़राब कर देती है कपड़े को। इसे भी हम इसी तरीके से लगा लेंगे। यहाँ से थोड़ा तिरछा घिसाना है, जिस तरीके से हमारी कैंची की ढाल होती है। और ये इस साइड से हम इसको सीधा घसाएंगे। एक बार फिर देख लीजिए, कहीं आप गलत ना घिसा दे कैंची को। और ये मेरे पास चांद मास्टर है, इसको भी मैं आपको घिसा के दिखाती हूँ। ये भी अच्छे से कपड़े को नहीं काट रही है, इसको भी मैं यहाँ से घिसाऊंगी।
वीडियो को पूरा देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि कैंची भी अच्छे से लगी है या नहीं लगी है, और ये पथरी भी आपको पता लग जाएगा कि ये कहाँ से आपको मिलेगी। अब देखिए मैं इससे आपको कपड़ा काट के दिखाती हूँ। ये देखिए कितना अच्छा कट रहा है। इसको मैं थोड़ी सी और घिसा लूँगी तो ये और भी अच्छा कपड़ा काट देगी। ये देखिए मैंने तीनों कैंचियाँ लगा ली है इस पत्थर की मदद से। ये बिल्कुल अच्छी चल रही है, मेरे को बाज़ार में नहीं जाना पड़ा कैंचियों के लिए। ये मैंने पत्थर खरीदा है, ये गांव में भी आसानी से मिल जाता है, ये जैसे लोहे की दुकान पे मिलता है। आप मेरा वीडियो दिखाकर इस पत्थर को खरीद सकते हैं। अगर आप शहर में रहते हैं, आपको शॉप का नहीं पता है, तो आप अमेज़न से भी खरीद सकते हैं इस पत्थर को। इसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहां से आप बाय कर सकते हैं। इससे हम चाकू भी तीखा कर सकते हैं, इससे हम सुई भी तीखी कर सकते हैं। ये हमारे घर में बहुत ही काम आने वाली चीज़ है, तो इसे आप खरीद सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।